so hello my beautiful souls welcome to my channel people deros so guys कैसे आप सब लोग I hope आप सब लोग अच्छे अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होगे and guys आपका new year बहुत अच्छा गया होगा so guys अगर नहीं भी गया तो it's okay अपनी energies को positive रखिए like positive means मेरा क्या होता है कि कभी रोना दोना नहीं करना ठीक है like कभी कभी कु होने से अच्छा है अपनी life में जो हमारे situation आईए because हमें अपने कर्मा को तो भोगना ही है ठीक है जो लोग इन सब चीजों में नहीं मानते है guys उनका मैं कुछ नहीं कह सकती but guys जो भी हमारे कर्मा है ठीक है उनको तो भोगना ही पड़ता है हमें ठीक है so इसलिए guys मैं आपको कह रही हूं कि happy रहा करिए ठीक है and positive रहा करिए so it's okay जो भी हो रहा है life में होने दीजी because हो तो होना ही है destiny में ही लिखा हुआ है हमारे ठीक है so guys आज मैं आपके leading लेकर आ गई हूं first impression of your future spouse कैसा होगा like उनसे meeting कैसी होगी ठीक है कैसे आप दोनों मिलोगे कब तक हो सकता है guys य यहाँ पर आप मिल सकते हो कैसा दिन होगा वो sunny day होगा या रात में मिलोगे या evening time ठीक है and कौन सी place हो सकती है ठीक है so कैसा environment हो सकता है वहाँ पर and nature कैसा होगा spouse का ठीक है उस time मलग कैसा behave करेंगे उनका behavior का क्या होगा guys so यह सब चीजे हम देख लेंगे आपके सामने guys two piles है मै मैंने आपको intuitively भी दे रखी option first card है dance second card है aromatherapy first card का number है 18 and guys second card का है 3 and guys अगर आपकी date of birth है एक से लेके 15 तक तो आप guys first file choose कर लेजे अगर आपको intuitively choose नहीं करना है अगर guys आपकी date of birth है 16 से लेके 31 तो आप second choose कर लेजे and guys time stamps description में होगी and अगर आप new हो चानल पर तो subscribe कर लेजे शाहाँ को and bell icon को दबा दीजे as your wish guys ठीक है so मैं तो आपके लिए reading लेकर आती हूँ आपके wish है ठीक है आपको करना है या नहीं करना है so guys यहाँ पर आपकी piles रखी आपको चूज करनी है and only आपको reading देखनी है so guys start कर लेते हैं first pile से अगर आपने dance card को चूज किया है so guys अगर आपकी date of birth है good morning everyone so guys अगर आपकी date of birth है one से लेके पंदरा तक एक से लेके पंदरा के बीच में आती है तो guys आपके लिए first pile है and guys अगर आपने dance card को intuitively choose किया था तो guys मुझे सलग रहा है वो day sunny day हो सकता है ठीक है because यहाँ पर sun भी दिख रहा होगा आपको sunny day हो सकता है दिन कर बाकी हम सारी Reading से देख लेंगे ठीक है कासा environment हो शकता है उस दिन and मुझे ऐसा लग रहे है जहाँ पर लोग नाच रहे होंगे वहाँ पर आप मिलोगे है ठीक है मुझे ऐसा लग रहे है तो जैसे हल्दी वगरा भी होता है कुछ लोग के मौनिंग में कर ली जाती है और अल्सो लाइक कहां पर हम नाचते हैं जैसे बास वगरा होती है मैं इन सब चीजों को बढ़ावा नहीं दे रही हूं बट यस इन सब चीजों में मौनिंग में भी डांस चलता है and also guys आप उस दिन नाचोगे because of course आपकी शादी होगी first impression कैसा होगा meeting कैसी होगी future spouse है वो ही देख रहे हैं हम and future spouse की ही reading है of course मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके परसन आपको जैसे आप dance कर रहे होगे यहाँ आपको dance करना पसंद होगा guys कोई dance institutes हो सकती है like जहाँ पर dance सिखाया जाता है ठीक है so वहाँ भी आप दोना मिल सकते हो आपके meeting हो सकते है उनको यहाँ फिर आपको dance पसंद है guys okay बहुत creative हो सकते हो artistic qualities उनमे हो सकते है यह आप में so ऐसा लग रहा है guys आप same sex relationship में भी हो सकते हो ठीक है specific message है किसी किसी से resonate होगा पर किसी से नहीं so guys यहाँ से देख लेते हैं because अब तो सब कुछ legal हो गया है ठीक है यह सब चीज़े भी so guys देख लेते हैं check कर लेते हैं angels बताईए please first impression of my viewers future spouse कैसा होगा full wow okay मैंने sunny day कहा है और भाही energies आईए okay wow guys दोनों ही energies same same सी है fire sign ही आ रहा है यहाँ पर omg guys तेनों ही major arcanas है आपके सामने shuffle कर रहे हैं देख लीजे आप थुद भी okay oh my god guys see this sun मैं आपके सामने daily shuffle करते हैं sun सूर्य देवता जी तो हमारे reading में daily ही आते हैं अब तो ठीक है and मैंने यहाँ पर sunny day कहा है और उसी के ऊपर reading beast आ रही है guys so king of swords okay guys dance करना तो उनको पसंद है because यहाँ पर full card भी है like freely dance like मुझे ऐसा लग रहे है manifest oh my god guys lovers wow beautiful energies guys आपके pile one guys आपके energies जैसे होंगी न अभी इस time जो चल रही होंगी उनके base के उपर है guys अगर मैं दस दिन के बाद फिस से रेडिंग करूंगी उस दिन फिस से चेंज होंगी because मुझे ऐसा लगता है कि आप like for example अभी आपके person को आप मिले नहीं हूँ आप 2-4 दिनों के बाद मिल गए ठीक है या दस दिन के बाद मिल गए आपको नहीं पता है न ठीक है कब मिलो गया so guys जो भी आपसे resonate होता है उसको रखिया and it's a general reading also so keep an open mind किसी एक से भी resonate हो जाए बहुत बड़ी बात हो जाती है because इतने सारे लोग देखती है ठीक है अगर सभी से resonate हो जाए तो वो तो बहुत ही अच्छी बात है guys वो तो सोचे ही बात ठीक है मैं तो कहूंगी सभी से resonate हो मेरे सारे subscribers से मेरे सारी family से हो ठीक है resonate so guys आपके लिए है full card है यहाँ पे major arkanas आए है guys आपको मैं बता देती हूँ 1,2,3,4,5 5 major arkanas आए है 8 cards में से okay and guys first time full like freedom पसंद है आपके person को guys उस दिन बहुत freely feel करोगे आप भी और आपके person भी बहुत ज़रा like कोई tension ही नहीं होगी mind के उपर ठीक है strength है यहाँ बे मुझे ऐसा लग रहा है दोनों ही एक दूसरे को जैसे एक दूसरे की ताकत बनके जाओगे वहाँ पे एक दूसरे को ऐसे समझो के कि yes यह मेरी ही ताकत है like ठीक है कोई भी weak feel नहीं करेगा मुझे ऐसा नहीं लग रहा है यहाँ पे five of pentacles की भी situation है ठीक है मुझे ऐसा लग रहा है इस person से आप पहले ही मिल चुके हो ऐसा भी लग रहा है यहाँ guys आप इस person से मिले हूँ कही पे stable हो गए यहाँ फिर guys stable हो जाओगे आगे जाकर ठीक है और उस person से आप मिल चुके होगे एक दफा कहीं पे भी मिले हो सकते हो किसी dance जैसे इंस्टिटूट्स होते है ठीक है डांस डांसिंग गरे सिखाने वाले सो गाइस ऐसी सब चीजों के में मिल चुके हो गया आप यहाँ पे sunny day देख रहा है मतलब दिन के time पे आप दुनों ही मिल सकते हो बिकास यहाँ पे yellow yellow energy बहुत जाए यहाँ पे भी guys sun की प्रतिपा बने हुए like sun की ही picture है यहाँ पे भी sun है यहाँ पे yellow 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 guys चीक है yellow yellow dirty fellow ठीक है यहाँ बतलो students के लिए ओता है न ही से भी so guys यहाँ पी आपको एक चीज़ बता दें यहाँ पी infinity का साइन है strength के उपर and magician के उपर भी strength का ही sign है like sorry infinity का ही sign है guys balanced energy रहेंगी दोनों के ही बहुत खुश भी रहोगी and बहुत serious भी नॉर्मल बहुत नॉर्मल feelings रहेंगी अंदर से दिल नाच रहा होगा कि नाच हूँ मैं ठीक है कि मेरे future spouse से मिल रहे हूँ यहाँ उस दिन आपको अगर आपको पता भी नहीं होगा कि मैं अपने future spouse से मिलने जा रहे हूँ आपका मतलब अंदर से मन बहुत खुश होगा butterflies जैसे उड रहे हैं आपके मन म वैसा होगा because sun card है यहाँ पर अफको लियो sign के हो सकते हैं guys आपके person because Leo sign बहुत strong है यहाँ पर दो लियो के cards है Gemini sign, Aries, Gemini भी दो वार आचुक है guys यह दो card guys see this Gemini, Gemini, Leo and Leo मतलब दो यहाँ पर Leo बैठे, दो यहाँ पर Gemini signs बैठे है guys मतलब आप दोनों के ही signs हो सकते हैं यह important signs यह energies बहुत important होती है हो सकते हैं like Gemini sign किस चीज का पर दीक होता है relationship का ठीक है and also यह एक तरह से जादा बोलने का भी sign होता है बहुत बुलककड होते हैं ठीक है मतलब बुलककड नहीं मतलब बहुत बोलने वाले होते हैं Gemini sign कि लोग ठीक है sorry अगर आप हो तो of course होगा ऐसे ही ठीक है and Leo sign गईज बहुत passionate होते हैं अपनी life में हर एक चीज को करने के लिए like loin type होते हैं ठीक है loin कैसे होते हैं दहारता ठीक है हर एक चीज को करने में माहिर होते है loin is a king of a jungle forest का king होते है ठीक है सो गाइस ऐसी होते हैं लिए साइन्स के भी फीपल्स हर एक चीज को करने में माहिर होते हैं आपकी परसन भी ऐसी होगी थोड़ी सी इगो हो सकती है ठीक है इंटेलिजेंट होसे जो बात है वो बोल देंगे आपसे ठीक है कि ऐसा है मुझे यह पसंद नहीं है यह पसंद है मुझे ऐसा करना है मुझे ऐसा लाइफ में रहना है यहां के ठीक है आपकी परसन मुझे दिख रहा है कि आपकी परसन थोड़ी सीविंग कतने वाले हैं जूस जैसे कहते हैं थोड़े से मतलब हो सकते हैं नहीं भी हो सकते हैं और हो भी सकते हैं या आप बहुत थोड़े से ऐसे हो ठीक है कम पैसे खशने वाले and because उनने अपनी लाइफ में guys five of pentacles की situation देखी है ठीक है in the past उनकी family में ऐसे कोई issues होए होंगे उनको थोड़ा सा लगा होगा कि उनकी money related issues उनकी life में चल रहे हैं तो guys after marriage उनको ऐसा सब चीज़े सहनी ना पड़े या उनके बच्चों को ये सब चीज़े सहनी ना पड़े that's why guys वो आपके लिए money जोड रहे हैं बहुत savings कर रहे हैं ठीक है बहुत सारी बाते होंगे guys उस दिन आप call पे भी बात कर सकते हो because सबसे पहले आप call पे बात कर सकते हो ठीक है because मजह से लग रहा है कि messages पे बात हो सकते है calls पे आप social media पे मिले हो सकते हो online मिले हो सकते हो एक दूसरे को वैसे यहाँ पे online कोई भी card नहीं आया online का but यहाँ से मुझे थोड़ा से messages मिल रहे हो कि that का transformation guys बहुत सारी changes होंगे उसके बाद आपकी life में इन person के मिलने के बाद आपकी life change होने वाली है guys fully change होने वाले completely change आपका behavior अगर आप बहुत जारा चिड़चड़े रहते हो गुस्से में रहते हो guys आगे जाके jolly nature होने वाले है बहुत बोलने वाले आप ही बन जाओगे उनके साथ मिलकर ठीक है मुझे से लग रहा है वो person big manifested है ठीक है manifest करनी उसको बहुत अच्छे सी आता है उसको हर इक चीज को पाना पता है कि कैसे पाना है attachment guys first meeting में ही वो person आपसे attached हो जाएंगे बहुत आपको छोड़ेंगे नहीं मतलों कि अगर आपको होगे कि मुझे जाना है अब घर जाने का time हो चागा है या अगर family के साथ ही मिलने जाओगे तो उनका मन नहीं होगा वहां से जाने का उनको attachment फील हो जाएगी आपके आपसे आ सुर्य देवता बारा एक वजे के time लग रहा है मुझे and rest and resignation guys third chakra मैंने आपको कहा passionate होगे दोनों ही वही बात आगी guys आपका confidence level बहुत हाई रहेगा उस तिन and आपको अगर कहा आप confident नहीं हो guys तो उस दिन तो आप of course normally naturally आप guys जैसे naturally आप बहुत ज़रा like jolly nature हो जाएगा आपको उस दिन मलब जैसे कहते हैं नहीं एकदम से रंग रंग change हो गया person का ठीक है change हो गया person एकदम से तो वैसा होगा उस दिन आपके साथ rest and resignation guys आप दोनों ही ठक जाओगे उसके बाद ठीक है मिलने के बाद मतलब आपकी families वगरा आप उसके बाद घर पे जाके बहुत रेस्ट करोगे कि बहुत अच्छा दिन गया अच्छा शाहिद रिष्टा हो जाएगे ठीक है and lovers guys true feelings होगी एक दूसरे के साथ आपकी आपको कहा भी जारे कि आप थोड़ा सा अभी अगर tired feel कर रहे हो guys and उस तिन आप बहुत ज़रा लेक बाते वगरा करके भी बहुत ठक जाओगे उस तिन attachment feel करेंगे आपके person आपके साथ door to personal healing and happiness आपके person बहुत ज़रा healing feel करेंगे आपसे मिलने के बाद guys ज़रनी करके आप जाओगे एक दूसरे के पास थोड़ी दूरी पे हो सकते हो आप तो नो यहाँ पे guys एक bridge type आया है यहाँ पी पानी दिख रहा है थोड़ा सा पानी के आसपास भी हो सकता है ठीक है उनके उस जगा के पास जहाँ पे आट ट्रावल करके जाओगे उस जगा के आसपास पानी हो सकता है ठीक है and bridge वगेरा भी हो सकता है ऐसा ही and जरनी तो guys लिखी का एंपके परसand यह मैं आपको नहीं ना की सिटी से होंगे गो फिश चप्रा आर्केश Holmes गडरीयल मैं आपको क्या बताए बहुत आर्काइप इंजल बाते करने वाले वे यहां से भी बोल दीया और यहां पर फोल चक्रा की बात हो रहते हैं बlles दो मतलों हमारी conversation like communication कैसे कर रहे हैं guys उस तेन आप बहुत communicate करोगे clearly okay temple path है यहाँ पर God की भी बाते करोगे कि ऐसे मैं इन सब चीजों को मानते हूँ आप क्या मानते हो किन God को मानते हो and guys यहाँ पर मुझे असा लग रहे है कि temple path बहुत ज़रा लेक जिसे कहते है न मेरे मुझे word नहीं आ रहा हो बहुत ही ज़रा लेक निर्मलता I think निर्मलता and स्वच्चत मतलब बहुत ज़रा मन को आप साफ करके बात करोगे उन से okay ऐसा कोई word होता है ठीक है मेरे mind में नहीं आ रहा था and guys बहुत ज़रा आप दोनों की true feelings रहेंगे एक दूसरे के लिए okay किसी से जोट नहीं बोलने वाले आप मतलब जैसा आप फिल करोगे वैसा ही आप उस दिन बोल्ड होगे उनके सामने अगर आपको पसंद नहीं है तो of course आप बोल्ड होगे कि yes मुझे आप ऐसे नहीं पसंद हो आपके long recognition and reward guys guys मुझे ऐसा लग रहे है कि इस रिष्टे को तो मंजिल मिलने वली विकाज यहां पर recognition and reward आ चुक है आपके person कोई नों कोई अच्छी जॉब पे भी हो सकते हैं उनको मतलब आप दोनों ही एक दूसरे के लिए lucky हो सकते हो lucky बन सकते हो विकाज यहां पर recognition and reward आया है एक दूसरे के life में आने के बाद आप दोनों ही बहुत सरी achievements को पाओगे ठीक है achieve करोगे बहुत कुछ अपनी life में waiting game अभी guys अगर आपकी life में waiting game चलाई जा रहे है यह person जैसे एकी चक्कर में घूम रहा है ठीक है तो guys wait जितना भी wait करें यहां पर guys जड़े हैं ठीक है पेड की and वो पेड उगरा है and guys उसके उपर growth होना start हो रही है and वो थोड़ा सा जब बड़ा होगा तो of course यह खुल जाएगा ठीक है उपसे and वो person भी अपनी मेनत जो उसने की उसका फल मिलेगा उसको ठीक है उसके उपर fruits लगेंगे so guys यह बताया जड़े के waiting कभी भी गलत नहीं होती ठीक है उसका कोई भी like मैं आपको बता देती हूं अगर आपको कुछ study में पाना है ठीक है study करके आपको job पानी है तो guys आपको study भी hard करने होगी IPS, IES officers ऐसे ही नहीं बन जाते ठीक है उसके लिए बहुत ज़र study करने पड़ती है and moving on guys आपको कहा जड़े मैंने आपको पहले बता दे जर्नी तो लिखी हुए move on करोगे guys उस place से आप दूसरी place जाओगे ठीक है किसी place से तो आपको किसी और place पे ही जाना पड़ेगा guys spiritual strength आपको कहा जाए spiritual strength guys उस तिन मैंने आपको पहले बताया temple past से भी बताया guys बहुत ज़रा like true feelings होंगे एक दूसरे के लिए आप दोनों ही spiritually भी strength आपका कोई ना कोई life purpose साथ में हो सकता है because यहाँ पे strength हाई है guys spiritual के वाइस चीक है life purpose हो सकता है like intuition आप दोनों की ही high हो सकते because यहाँ पे spiritually आप दोनों ही growth करोगे growth होगे आप दोनों की sacrifice guys आप दोनों ही एक दूसरे के लिए इतनी त्यारा attachment फिलोगे करोगे उस तिन कि आप दोनों ही एक दूसरे के लिए sacrifice करने के लिए भी ready होगे अगर आपको money चाहिए guys life में बहुत सार रिच्छ होना चाहते हो आप ठीक है तो guys उस तिन आप यह सोचोगे कि मुझे प्यास चाहिए मुझे यह सब चीजे sacrifice भी कर सकते हो ठीक है money तो मैं sacrifice भी कर सकते हो it's okay बाद में कमा लेंगे conflict and defeat जो भी आपने in the past guys conflict and defeat सहा है ठीक है वो सब चीजे खतम हो जाएंगे इस रिच्टे के आने के बाद like आपको किसी ने मना किया है किसी ने like आपको पिछले रिच्टों वालों ने like आपके breakups होया है ठीक है उन्होंने मना कर दिया रिच्टा करके then guys मुझे असा लग रहे कि मुझे कोई बात नहीं अगर money नहीं मिली प्यार है तो it's okay अगर वो person आपको अच्छे लगे तो guys आप उनको choose कर लोगे and day time में ही मिलोगे आप अपने future spouse को okay balance है guys यहाँ पे मैंने आपको पहले कहा infinity के sign दो टाइमस दिखे है मुझे आप नीचे so guys balance मना के रखिए अपनी energies में okay and अगर आप energies को balance रखोगे अपने तो guys आप दोनों की conversation भी बहुत अच्छी जाएगी ठीक है हस्मुक रहना and also serious मत अना जादा ठीक है it's okay आपकी future spouse है अगर आपको लगते कि yes यह person में रिले सही है तो guys आप yes कह सकते हो and future spouse की reading के तो आप कहोगे ही yes ठीक है यही person guys आपकी life में air sign के उसके fire sign Leo, Gemini sign and Gemini, Hebraic various sign, Aries sign हो सकते है उनका guys मैं आपको और क्या बताओ joy आया है यहाँ पर मैंने आपको खाए खुश रहोगे मतलों आप happy रहोगे दोनों ही happiness आप दोनों की life में and sun भी आया था आपको पता है आपको भी preserve the joy in your heart so that the world knows this is possible so guys अगर आपको आप सोचते थे कि यह सब चीज़े possible नहीं होंगी कैसे होगा यह सब चीज़े तो guys preserve करके रखिए अपने खुशियों को अपने दिल में ठीक है so that जब भी यह सब चीज़े हूँ आप उस खुशी का अनुभ़ कर सको उस time ठीक है belonging guys वाव beautiful card guys अगर आप समझ पा रहे हो इस card को तो बहुत बड़ी बात है come to recognize your true place oh my god guys अग जब mother pregnant होती है उसके पेट में baby होता है ठीक है यह वही है mother का यह body है ठीक है यहाँ पेटे उसमें दो babies है एक angel है यहाँ पे अगर आपको दिख रही हो दोनों ही angels है इसके wings यहाँ पे इसके wings यहाँ पे है guys मुझे अगर लग रहे है कि आपके babies भी बहुत special होने वाले है ठीक है यहाँ guys आप दोनों ही ऐसा मुझे लग रहे है कि दो energies हाईं यहाँ guys आपका अपने mother की वजह से यह रिष्टा हो सकता है ठीक है आपके mother की तरफ से आ सकता है उनकी mother की तरफ से आ सकता है ऐसा feel होगा कि आप दोनों ही एक दोसरे को जानते हो belonging guys, आप दोनों को ऐसा लगए हो कि आप पिछले जर्म से किसी इसे जानते हो, यहाँ आप कहीं मिल चुके हो एक दूसरे को, ठीक है, ऐसा आपको feel होगा अंदर से, ठीक है, belonging feel न होगी, belongingness, service guys, live extraordinary well, live as fulfilling life, this is your service, so guys, extraordinary life को जीए, ठीक है, मतलब, खुल कर जीए, ठीक है, अपने आपको, and services दीजिए, यही आपकी service है guys, अगर आप खुल कर नहीं जीओगे, बंद बंद कर जीओगे, like उस person की साथ ही आप गुटन से ही महसोस करोगे guys, तो guys, ऐसे कैसे रिष्टा हो जाएगा, like आपको अस चाहिम nervousness होगी, बट guys, उसको भी खुश्यों में convert करना है, okay, guys, मुझे नहीं पता, मुझे tomato का tree क्यों दिख रहा है, tomato, tomato का, मुझे नहीं पता, ठीक है, tomato दिख रहे हैं, मुझे यहाप पर eyes close करने पर, I don't know why, but, yes, कोई ना कोई इसका reason हो सकते है guys, आप check कर सकते है, tomato का क्या meaning है, यहाँ guys, कोई ना कोई tomato, उनको tomato पसंद हो सकते है, आपको पसंद हो सकते है, tomato, ठीक है, tomato ketchup हो सकते है, यहाँ guys, tomato का बाग हो सकते है, ठीक है, जहाँ पिए आप दोनों उसके आस पास मेल सकते हो, guys, पता नहीं मुझे क्यों, रेड गलर दिखा टमैटो टमैटोस दिखे ठीक है टमाटास दिखे ठीक है आपके लिए क्यों दिखे बट येस आपके लिए कोई ना कर मैसेज होगा इसके थ्रू सो गाइस पताइए का जरूर कैसी लगी आपको रिडिंग अगर आप न्यू थे चानल पर तो कर लिजे चैनल को अगर आप ने लाइक नहीं किये अभी तक रिडिंग को तो लाइक कर दीजे और कमेंट में बताना कैसी लगी आपको रिडिंग आपका ठीक है बाकी तो मैं यहां पी हूँ आपके लिए रिडिंग करने के लिए सो गाइस अभी के लिए इतना ही मलते है आपके लिए आपके लिए आपके फ्यूचर स्पाउस का फर्स इंप्रेशर या उनसे मीटिंग कैसी रहीगी आपकी कैसे प्लेस पे होने वाली है क्या एंवायर्मेंट रहेगा उस दिनका ओके और बहेवियर कैसा रहेगा फ्यूचर स्पाउस का ओके सो गाइस अगर आपने अरोमा थारेपी कार्ड को चूज किया है या फिर आपकी डेट ओफर्स इक्षिन से लेके 31 तक है तो गाइस देख लेते हैं आपके लिए क्या आ रहा है कौन हो सकते हैं वो पर्सन आपके जो आपसे आपकी फ्यूचर स्पाउस है और उनकी फ्रस्ट इंप्रेशन क्या होगा आपके लिए सो गाइस अरोमा थेरेपी आपके लिए मुझे सा लग रहा है आपके प्रसन को यह सब चीज़े फ्रेगनेंस व्गेरा बहुत पसंद हो सकते हैं लाइक उनको जैसे लेवेंडर की स्मेल बहुत पसंद हो सकती है और उरेंज की फ्रेगनेंस शीक है और उनके पास रमेथिस भी हो सकता है स्चोर या गाइस उनको यह सब चीज़ें का पता होगा लाइका तो अरोमा थेरेपी कैसे ली जाती होके और बे लीव्स चीज़े ठीक है और लेवेंडर वगेरा ओरेंज यह सब चीज़े उनको बहुत यह सब फ्रेगनेंस उनको पसंद होगी पर्फियूम् अगर आप उनके लीए कर अई समौल हो सकती है तो फोल कि अरन यहां पर में जाल होके टाला है और पृपल होगे एक कि आपके आपके परीश निस्व औगेरा यह सब चीज़े पसंद है ठीक है टेरो वीडिंग्स and crystals का काम crystals वगएरा उनको बहुत पसंद होसते है उनके पास हो सकते है crystals ठीक है या gems वगएरा crystal की उनकी shop ज्वालरी वगएरा की shop हो सकते है उनकी या इस सब में interested होसकते है आपके person मलब girl चाहे boy है guys तो interest होता है कुछ न कुछ लोगों का ठीक है सो यह सब चीज़ें आपके लिए इंफोमेटिंग होगी एन गाइस देख लेते हैं कैसा होगा वो दिन कैसे रहेगी वो दिन आपके लिए क्या रहेगा आपके फुचर स्पाउस का बहेविर उस दिन अन इंवाइरमेंट कैसा होगा जहां पर आप दोनों मिलोगे कैसे सिचुएशन होगी यह सब चीज़ें हम देखेंगे ओके जस्टिस काड है यहां पर पाल टू जिनकी डेट अफ परत है 16 से 31 उनके परसन का फर्स इंप्रेशन कैसा रहेगा जलू या नालू ओके वाव गाइस ओमाइगाड गाइस तभी आई यह दोनों 10 of cups and 10 of pentacles है यहां पर 7 साथ में एक साथ में ही ओके ले ही लेते हैं वाव गाइस ब्यूट्फल इनर्जिस आउसम ओके गाइस 10 of swords भी आ चुके है 3 10s तो आ ही चुके हैं आपके सामने 10 of pentacles 10 of swords 10 of wands रहे गए बस ठीक है 3 10s आ चुके वाव गाइस अपर लाइन तो मुझे ऐसा लग रहे है सभी major arcanals याने justice आ चुके है hangman आ चुके star card आ चुके है यहां पर 5 of cups 5 10 5 10 लाइक ठीक है मुझे बढ़ रहे है ठीक है चीज ओके 7 of cups ओके गाइस bottom of the deck है guys lovers card queen of swords first pile में guys king of swords आये थे हैं यहां भी queen of swords आ चुके हैं first pile में king of swords थे and okay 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 so guys मुझे ऐसा लग रहे है आपकी first meeting कैसी होगी ठीक है कैसे मतलब दिन में मिलोगे या रात में मिलोगे मुझे यहां पर guys रात दिख रही है night time दिख रहे है because यहां पर मुझे ऐसा लग रहे है किसी की शादी में जा सकते हो यहां guys कोई जैसे अटेंड करने जाते functions वगरा night time कुछ भी हो सकता है आप जैसे किसी की singing like मैं क्या कह सकते हैं उसको night में जैसे single songs वगरा गाते है ठीक है वहां पर आप दोनों ही मिल सकते हो ठीक है वहां पर आपकी meeting हो सकते है night time में कोई marriage में आप जा सकते हो ठीक है and मुझे अशन लग रहे कि वहां पर साथ में ही नहर भी हो सकते है कोई ना कोई नदी हो सकते because यहां पर आसा दिख रहा है यहां पर भी water की जैसे नदी बहरी है यहां पर भी इसके पास नदी बहरी है यहाँ पर पानी है नहाने के लिए जैसे वो गर्ल खड़ी है ठीक है और मुझे इसा लग रहे है आपके बसन थोड़ी से स्टक फील करेंगे उस दिन के बाद आपके पसन वो clarity मिल जाएगे उनके life partner कौन है ओके because यहाँ पर hand man है वो stuck feel कर रहे थे पहले वो hand थे ठीक है immature feel करते थे ठीक है but after meeting with you so guys उनकी जो awakening process start हो जाएगा उनकी awakening start हो जाएगी okay justice है guys कोई न कोई कानून वगएर से related किसी work में हो सकते है आपके person यहाँ guys उनको justice lover हो सकते हैं सच बोलना पसंद होगा जूट में जूट को वो पकड़ लेंगे चाहे आप बोल लो चाहे ना भूलो but guys वो आपको पकड़ लेंगे ठीक है कि आप जूट पोल रही हो उनको मुझे यहाँ पर लग रहे है कि 10 of pentacles 10 of cups and 10 of swords ही आया है guys तीनों ही 10k ही cards आ चुके हैं यहाँ पर ऐसा लग रहे है कि आपकी person को पता है कि आप उनके partner हो ठीक है but मुझे ऐसा लग रहे है कि आप दोनों मिल चुकी हो guys because यहाँ पर five of cups की situation है एक दूसरे को खोने से दुखी हो family को time नहीं दे पाते हो और also family भी थोड़ा यह feel कर दे कि यह हमें time नहीं दे पाते है ठीक है सभी अपने आप में ही लगे है यह सब ठीक है and यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहे है कि 10 of swords है ऐसा लग रहे है कि कोई नो की situation end हो रही है आप तोनों की life में कि कुछ ना कुछ endings है and then new beginnings है okay because यहाँ पर दो new beginnings के ही card है 1010 मतलब endings and new beginnings का ही number होता है ठीक है कुछ new start हो जाना आपकी life में and यहाँ पर गाईस जो new start होगा वो बहुत अच्छे के लिए ही होगा because यहाँ पर start है तीन major arcanas है यह दो cards अतने अच्छे हैं seven of cups है मतलब wish fulfillment होगी आप दुनों की ठीक है एक तुसरी के लिए options बहुत ज़ादा रहेंगी दोनों के पास ही उस दिन तो guys आप दुनों ऐसा लगएगा आपकी person बहुत आपको gifts दे सकते हैं कुछ न कुछ choices आपके सामने रख सकते हैं आपके person या आप रख सकते हो कि मुझे यह चाहिए यह चाहिए आपस पूछेंगे कि यह चाहिए यह चाहिए ठीक है आपके पास options हो सकते हैं आपक दोनों मिल चुकियो guys आप दोनों का कुई न कोई relationship में भी हुआ hang थे in the past पट जब आपसे मिल लेंगे उसके बाद तो guys सब कुछ सही होगा दोनों ही family बनाओगे अपनी एक सूसे के साथ because यहाँ पर चल्डरन देख रहे हैं मुझे यहाँ पर दोनों में ही उनके पस white dog हो स आपके person के पस आपके person की पस आपके person देकर है chicken आपके बनाना चाहते है ऐसा नहीं किया आपके person आपके साथ कुछ नहीं चाहते हैं आपको पैसे ही घुमारे है बट गाइस वह आपके साथ कुछ ना कुछ अपना in the future देखना चाहते हैं सब कुछ ठीक है कि आपके babies हो आपकी families एक दूसे के साथ हो खुश हो because यहाँ पर lovers भी है एक दूसे के लिए true feelings है आप दूनों के अंदर and यहाँ से देख लेते हैं guys आपके लिए क्या आ रहा है okay guys see this four of wands card है foundation and achievements okay यहाँ पर गाइस शादी के ही cards आ रहे है 10 of pentacles marriage का commitment का money का abundance life में full abundance है कोई कमी ही नहीं है 10 of cups खुश नहीं है हर तरफ ठीक है कोई भी दुख नहीं है sadness नहीं है जो भी आपने देखा इंदा past दुख and sadness वो सब खतम हो चुके है वो सब खतम हो चुके है उसके बाद यह 10 10 आ आ चुके है ठीक है four of wands है यहाँ पर शादी तो guys होकर ही रहेगी बिकास शादी की reading कर रहे है first meeting देख रहे है बस हम ठीक है and awareness guys magician उनको वो aware है आपकी person aware रहेंगे उस दिन awakening होगी उनकी ठीक है awakening चलेगी yes यह मेरा person है अंदर से feel होगा उनको heart से कि yes यह मेरे से बहुत familiar लगता है ठीक है ऐसे future spouse मुझे चाहिए तो guys वैसा ही हो सकता है and deception and envy उनको in the past जो भी धोगे मिले है ठीक है यह आप दोनों ने एक दूसरे के साथ कुछ न को cheat वगएरा किया है तो guys वो सब चीजें वो भूलकर आगे बढ़ने की से चाहिए यहाँ पे guys दोनों ही शादी की card आचाहिए wisdom and foundation and achievement यह हेरोफेंट है and वो four of wands का card है recognition and reward मिलेगा guys दोनों को moving on guys आगे बढ़ोगे यहाँ guys कहीं पर travel करके जाओगे दोनों यह long drive पे जा सकते उस दिन में आप ठीक है mental conflict okay guys थोड़ा सा अगर आप tension ले रहे हो कैसा रहेगा वो दिन कैसा नहीं रहेगा guys यह सब चीज़ों के उपर ज्यादा focus मत करिए अपने खुशियों के उपर focus करिए जो कि आपको God दे दे जा रहे हो कि and आपको सोचना है कि yes जो भी हो रहे है सही हो रहे है and because यहाँ पे इसको लिखा गया था because यह आपके success का भी रास्ता बन सकते हैं आपके ठीक है आगे successful life का भी रास्ता बन सकते हैं अगर आपको money abundance चाहिए अपनी life में तो guys इस person के through आपकी life में money abundance आ सकती हो कि receive कर सकते हो recognition and reward आप बहुत चाहिना चुगोगे इस person के आने के बाद ठीक है because यहाँ भी वो person manifestor हो सकते हैं intuitive हो सकते हैं बहुत जादा एक दूसे के इस family बनाने का सोचोगे आप तो नो third chakra archangel chamoal first pile में भी आया था ये so आप वो भी वेख सकते है third chakra archangel chamoal आपको कहा जाए archangel chamoal आपके साथ है okay आपके confidence अगर लो रहता है तो guys increase करने में आपकी help करेंगे oh my god guys first pile के ही दोनों archangel आ चुके है शफल करने के बाद भी archangel gabriel बहुत सारी बाते करोगे एक दूसरे के time बिताओगे guys night time में मिलोगे आप okay यहाँ पे star भी है like night में ही आते है stars तो यहाँ भी night time है okay and यहाँ भी guys justice भी शनी का ही card होता है शनी किया मतलब रात अंधेरा ठीक है so guys saturation sign आपके लिए important होता है साड़े साती अगर धाया चल रहे है तो guys उसके बाद अभी Capricorn sign में चल रहे तक रहेंगे Capricorn Ascendant में ठीक है first sign में so 17th January के बाद अगर आप Capricorn Ascendant के हो guys आपकी life change होने वाली है life changing events होंगे आपकी life में होगे query sign में जाने वाली हो कि broken heart मैं तभी आपको बोल रही थी अगर इस person को आप जानते हो ठीक है इसके साथ आपका कुछ ने कुछ रिष्टा इंदा पास रहा है या अभी भी है एक दूसरे से बहुत लड़ते हो एक दूसरे को hurt करते हो ठीक है कि communication नहीं कर पाते हो clearly but God ने तो क कोईनों कोई strategy बना रखी है guys आपके लिए universe ने plan कर रखा है आपके लिए okay contract है आप दोनों का guys justice की ही card आ चुक है again justice कोईनों कोई contract करके आए हो guys आप दोनों ही एक दूसरे के साथ because ऐसे ही नहीं मिलते हैं कोई भी ठीक है अशनवी like अगर आप for example guys सोचे आप खुद ही सोच लिजिए कि God क्यूं हमें मिलवाते है इतनी दूसरे सोच लिजिए आप अगर डैली से हो आप किसे महराश्वरा के person से phone पे मिले हो मतलब आप वैसे कोहीं पे जाते भी नहीं हो phone पे आपने कहीं पे app पे अपने ID बना ले हैं वहां से आप बाते ही अदना स्चार्ट कर दिए किसी person से आपको पता चला कि आपके future spouse ही हो है like आप आपको पता नहीं चला पहले मतलब आपने एक दो साल निकाले उनके साथ दना आपकी शादी हुई तो मतलब आपको तो नहीं पता था कि ऐसे मिलोगे आप दोनों ठीक है वो भी गौड की ही planning होते है गौड ही आपको मिलवाते है भगवान जी हमारे शिव जी हमारे अल्ला सब ही मतलब एक ही भगवान इक ही होते है ऊपर तो एक ही बगवान बेढ़े है guys लिख चुके हैं God, सब कुश, फर्स चक्रा आर्के इंजल, माइकल आपके साथ है, आप सब के साथ, आर्के इंजल, माइकल आपको बता रहें कि, अपने बेस चक्रा के उपर वर्कर होगा, आपके लाइफ में money related issues थे, कोई relationship related issues थे, अपने बेस चक्रा के उपर वर्क करिए, meditation कर सकते हो कि, बहुत सारी YouTube पे वीडियो समिल जाएंगे आपको, meditation के रिडिटर सौरिंग, तो camera हिल गया, ठीक है, यह नहीं यांग गाईज, आपको कहा जारे, आपके यह नहीं यांग energies को balance रखिएगा, यहां पे infinity का sign आया था, first while में, यहां पे यह नहीं यां, twin flame भी हो सकते हो guys, because यहां पे बहुत सारी cycles चलते हैं, ठीक है, twin flame में की जोजनी में, बहुत सारी cycles चलते हैं ठीक है, उसकी वज़ए से hurt होता है, third parties आती हैं, दोनों की life में, ठीक है, एक की life में यही तो दूसरा hurt होगा, तो कर्मा clear होगा एक ठीक है, दूसरे की life में यही पहला hurt होगा, बट उसका कर्मा clear हो रहा होगा, second वाले का, okay, so that's why guys, third parties आती हैं, कर्मा clear होते हैं, then guys, आप दोनों एक तूसरे की, पास आप आते हो, ठीक है, so guys, देख लेते हैं, और, okay, so guys, यहाँ से देख लेते हैं, आपके लिए क्या messages आना चाहते हैं, और कोई messages आपके लिए क्या आना चाहते हैं, guys, contract to आप दोनों ही God से लिखवा कर लाए हो, कि yes, हमारी इशादी होनी है, first impression guys, night time में लोगे ठीक है, behavior guys, person का आपका, like, बहुत ही ज़रब, कह सकते हैं, कि जैसे famous personalities होते हैं, ठीक है, वैसे रहेंगे वो, ठीक है, थोड़ी से struck feel कर रहे थी in the past, उस दिन थोड़ा सा आपके से jolly nature भी हो सकता है, ठीक है, हसी मजाग ठीक है, बैट थोड़ा से normal ही रहने की कोशिश करेंगे, आप भी और वो भी, first pile में तो jolly nature आया था, उनके person का, resourcefulness, गैसे मैं बार बार बोल रहे हूं, कि yes, money की क्यों कमी नहीं होगी, इस person के साथ, वो दिन भी बहुत abundant रहेगा, आप दोनों को यह लगेगा, कितना ज़रा काम कर लिए हैंने, ठीक है, कि एक दूस से मिलने से ही, जैसे ऐसे लगेगा, कि बहुत ज़रा थक चुके है, ठीक है, बहुत काम हो चुके है, हमारा resourcefulness, आपको कहाँ ज़रे, आपको कोई भी money की कमी नहीं होगी, resourcefulness, ओ दिन आपका बहुत ज़रा, abundant रहेगा, खुश्या रहेंगे उस दिन में, storytelling, आपके person, storyteller भी हो सकते हैं, उनको बाते, story में बताने में, मज़ा आता होगा, जैसे as a story बताते होगे, बड़े-बड़े paragraphs लिखकर, आपको master send करना, यहाँ guys, जब आपसे first time मिलेंगे, आपको हर एक चीज जैसे, बोलते चाहेंगे, बोलते चाहेंगे, ऐसा हुआ, फिर ऐसा हुआ, फिर हमने ये किया, फिर हमने वो किया, ठीक है, ऐसे कहते हैं, story teller हो सकते हैं, आपकी person, आप भी guys, story teller हो सकते हैं, आपको भी story teller, मतलब आप भी ऐसे ही होगे, so, आपको कहा जा रहे, कि आपके person भी, ऐसे ही हैं, ठीक है, so guys, bottom of the decade, transcendence, okay, it is not personal, drama is unnecessary, so guys, अगर आपकी life में, कोई drama वगेरा हो रहे हैं, in present, guys, in the future, कुछ भी नहीं होने वाला, okay, सब कुछ सही होगा, in the future, आपकी, अगर यही person आपकी life में है, आपकी as a person, future spouse, तो guys, future आप दोनों का बहुत bright है, okay, because 10 of pentacles, and 10 of cups, एक दम से आजाने, imagination जो की, वही मिल जाना है, ठीक है, आप दोनों के ऐसा होगा, because आपकी, दोनों की ही wish fulfill होगी, उस दिन, ठीक है, because अगर आप love marriage करना चाहते, तो यही पाहिला आपकी लिए थी, love marriage ही होगी, guys, आपकी, ठीक है, मुझे ऐसा लग रहा है, family मान जाएगी, आप दोनों तो मान नहीं हुए ही हो, ठीक है, तभी मिलेगी, family तभी मिलेगी आप दोनों की, so guys, अगर आप new हो चानल पे, तो subscribe कर लिजे चाहा को, bell icon को दबा दीजे, and comment पे पताना, कैसी लगी आपको reading, and guys, अगर आपने लाइक नहीं किया reading को अभी तक, तो लाइक कर दीजे, so अगर आप मैंने अपना काम कर दिया, आपके लिए reading ले आई, आपका काम भी है कि आप subscribe कर लिए चाहाल को, and bell icon दबागे, लाइक कर दीजे reading को, and comment पे बताएए, कैसे लगी reading आपको, सब्सक्राइज अभी के लिए इतना हरर महादेव, and love you all of you, so bye, रादे रादे,